कक्षा नौवीं एक्सरसाइज 1.3 का प्रश्न नंबर तीन, ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, बहुत बार पेपरों में भी रिपीट होता है, इसको ध्यान से समझिएगा। निम्न को P बटा Q के रूप में व्यक्त कीजिए, जहां P और Q पूर्णांक हैं तथा Q zero के बराबर नहीं है। जीरो दशमलव छह बार। सबसे पहले हमें इसको P बटा Q के रूप में लिखना है, जहां P और Q दोनों पूर्णांक होने चाहिए। पूर्णांक यानी माइनस वाले नंबर, प्लस वाले नंबर या जीरो। P और Q वैसा कुछ भी हो सकता है। तो मान लेते हैं हमने इसको P बटा Q में लिखना है, तो मैं पहले ही इसको मानता हूं कि मान लो P बटा Q बराबर जीरो दशमलव छह बार। इसको हम ले लेंगे इक्वेशन नंबर वन। बच्चों हमेशा याद रखना, इक्वेशन वन कब लेनी है? इक्वेशन वन आपने तब लेनी है जब दशमलव के बाद सारी ही चीजें बार के नीचे हों। आई रिपीट, इक्वेशन वन, ऐसे आगे बहुत सारे क्वेश्चंस आएंगे तब भी आप देखेंगे बार आपने तब लेना है जब इक्वेशन वन आपने तब लेनी है जब दशमलव के बाद सारी ही चीजें बार के नीचे हों। अब ये बार का मतलब क्या होता है? बार का मतलब होता है जीरो दशमलव छह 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 छह, ये बार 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 ऐसे रिपीट होता रहेगा, इसीलिए बार लगाया जाता है। इसको हमने लिया है इक्वेशन नंबर वन। अब बच्चों ध्यान से समझना, हमने क्या करना है, इक्वेशन एक को एक संख्या से गुना करना है। वो संख्या कैसे पता चलेगी? वो संख्या होगी दस या सौ या हजार या दस हजार, इस प्रकार की कोई संख्या होगी। तो क्या होनी चाहिए, एक लगाकर आप देखेंगे बार के नीचे कितने अंक हैं, यहां सिर्फ एक ही अंक लिखा है छह, यानी बार के नीचे एक अंक है तो यहां लग जाएगा जीरो। इसका मतलब इक्वेशन एक, यह जो इक्वेशन एक है इसे हम दस से गुना करेंगे। यदि यहां बार के नीचे दो, बार के नीचे मान लो दो अंक होते तो हम इसको दो जीरो लगाकर सौ से गुना करते। आगे वाले उदाहरणों में हम देखेंगे। तो इक्वेशन एक, इक्वेशन की दो साइडें होती है, एक लेफ्ट साइड एक राइट साइड, बराबर के एक लेफ्ट पर एक राइट पर, इनको लेफ्ट साइड और राइट साइड कहते हैं। लेफ्ट साइड को भी दस से गुना करना पड़ेगा और राइट साइड, पूरी इक्वेशन का मतलब लेफ्ट को और राइट को दोनों को दस से। P बटा क्यू को जब दस से गुना करेंगे तो ये आ जाएगा दस P बटा क्यू। जीरो दशमलव छह छह बार है, ये वाला है, यहां जब इसको दस से गुना करेंगे तो ये जो दशमलव यहां है ये एक स्थान, एक जीरो है तो ये एक स्थान इधर शिफ्ट हो जाएगा, तो ये बन जाएगा छह दशमलव छह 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 बार, इस प्रकार से।
I repeat, आप ध्यान से देखिए, यहाँ दशमलव ये था जीरो के बाद, जब हमने इसको दस से गुना किया तो ये एक स्थान, क्योंकि यहाँ एक जीरो है तो ये एक स्थान इधर शिफ्ट हो जाएगा, यानी ये दशमलव यहाँ छह के बाद आ जाएगा। देखिए छह के बाद आ गया, आगे छह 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 डैश डैश है, वही हमने लिख दिया। इसको हमने ले देना है इक्वेशन नंबर दो नाम। अब हमने क्या करना है, हमेशा ये सभी क्वेश्चंस का एक ही पैटर्न रहेगा, वही आपने हमेशा करना है। सेकंड इक्वेशन में से पहली इक्वेशन को माइनस कर देना है। इक्वेशन दो में से इक्वेशन एक को माइनस कर दो, तो क्या होगा, लेफ्ट साइड में से राइट साइड माइनस होगी, राइट सॉरी लेफ्ट साइड में से लेफ्ट साइड माइनस होगी और राइट साइड में से राइट साइड माइनस होगी। लेफ्ट साइड में है दस पी बटा क्यू, ऊपर है पी बटा क्यू यानी एक पी बटा क्यू, तो दस पी बटा क्यू में से एक पी बटा क्यू माइनस कर दिया तो कितना आ गया, नौ पी बटा क्यू, राइट। और इधर देखिए क्या होगा, ये मैं आपको किसी रफ कागज पे करके दिखाता हूं। हमारे पास यहां है छह दशमलव छह छह छह, तो छह दशमलव छह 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 डैश डैश डैश, और ऊपर है जीरो, पहली इक्वेशन में जीरो पॉइंट छह बार, उसका मतलब था जीरो पॉइंट छह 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 छह, तो जीरो पॉइंट छह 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 डैश डैश डैश, छह में से छह गया जीरो, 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 दशमलव के नीचे दशमलव और छह में से जीरो गए छह। तो दूसरी इक्वेशन की राइट साइड से पहली इक्वेशन की राइट साइड माइनस करते ही ये सारे जितने यहाँ पर दशमलव के बाद वाले छह होंगे ये यहाँ के दशमलव के बाद वाले छहों के साथ माइनस हो जाएंगे, जीरो हो जाएंगे। लेफ्ट ये जो दशमलव के पहले है छह, इसमें से जीरो निकाल के आ गया छह, यानी इसको माइनस करके हमारे पास आता है छह। तो ये छह को मैं यहां लिख दूंगा। अब P बटा क्यू बराबर, क्योंकि हमें P बटा क्यू के रूप में लिखना था ना इस दशमलव को, छह नौ इधर P के साथ गुना हो रहा है, उधर जाएगा तो हो जाएगा भाग। इसे हम देखेंगे कि क्या ये कहीं पर कट सकता है, ये दोनों तीन के पहाड़े में कट सकते हैं, तीन तिया नौ, तीन दूनी छह, तो ये आ गया दो बटा तीन, यानी कि P बटा Q हमारे पास आ गया है दो बटा तीन। हमें यही करना था इस क्वेश्चन में। हमारे पास एक दशमलव प्रसार दिया था जीरो दशमलव छह बार, हमें इसको P बटा Q के रूप में लिखना था।